दोस्तों, आप सभी को मध्य प्रदेश में आए दिन अजब और गजब के किस्से सुनने को मिलते होंगे। आपको एक और किस्सा सुना देते हैं। किस्सा जुड़ा हुआ है व्यापम से। सुनेंगे तो अपना माथा भी पीट सकते हैं आप, क्योंकि किस्सा ही कुछ ऐसा है। और आप सोच रहे होंगे क्या व्यापम को आपकी चिंता है? आपकी तो नहीं, लेकिन आरोपियों की शायद बहुत ज़्यादा चिंता है। वो एक किस्सा सुनने के बाद आपको यकीन हो जाएगा। नमस्कार, मैं हूं गिरिराज शर्मा और आप देख रहे हैं saral talk. सभी से एक अपील है कि इस आवाज़ को सब्सक्राइब कीजिए और इसे सोशल मीडिया के हर प्लेटफॉर्म पर शेयर कीजिए। साथ ही साथ saral talk के Facebook, Twitter, Telegram, Instagram page को भी आप लोग फॉलो कीजिए। दोस्तों, मध्य प्रदेश की व्यापम संस्था और व्यापम संस्था से जुड़ी हुई परीक्षा प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा वर्ग तीन, जो चर्चा में बनी हुई है कई महीनों से, इसका रिजल्ट जारी हो चुका है। लेकिन इससे जुड़ी हुई जो खास बातें हैं वो क्या हैं आप सभी को पता होगा कि स्क्रीनशॉट्स वायरल हुए थे और जो कंपनी थी परीक्षा एजेंसी एडिक्विटी, वो संदिग्ध के घेरे में थी। उसके बावजूद इस पर किसी तरीके की कोई कार्रवाई नहीं की गई है, बल्कि क्लीन चिट दे दी गई है। कार्रवाई तो दूर की बात, क्लीन चिट दे दी गई है। व्यापम ने इसे क्लीन चिट के योग्य माना है। लेकिन कुछ दिन पहले ही व्यापम के चेयरमैन IAS मलय श्रीवास्तव, उन्होंने दो कॉलेज, एक गोविंद राजपूत जो मंत्री हैं और साथ ही साथ gwalior का सर्वधर्म कॉलेज तो सागर का Gyanveer Institute को ब्लैकलिस्ट कर दिया और साथ ही साथ पांच अभ्यर्थियों के नाम दिए थे कि अब ये जो है पेपर नहीं दे पाएंगे, इन पर FIR दर्ज होगी। अब जरा आश्चर्य की बात सुनिए, जो चेयरमैन है IAS मलय श्रीवास्तव, जो इतनी चिंता जता रहे थे, कह रहे थे कि अब जो है आरोपियों पर FIR दर्ज होगी, पुलिस कार्रवाई करेगी, IAS मलय श्रीवास्तव की चिंता इनके प्रति कितनी है इससे अंदाजा लगाइए आप। एसआई है आर के मिश्रा, उनकी तरफ से जो है PEB को नोटिस भेजा गया है पुलिस की तरफ से। क्यों भेजा गया है? वो इसलिए भेजा गया है कि व्यापम से जानकारी मांगी थी कि साहब जो आरोपी हैं उनके एड्रेस और पते दे दीजिए जिससे हम इनको गिरफ्तार कर लें। गिरफ्तार तो दूर की बात है, उनसे कुछ पूछताछ भी नहीं हो सकी है क्योंकि व्यापम ने अभी तक एड्रेस उनको प्रोवाइड नहीं कराए हैं पुलिस वालों को। केवल उनकी जानकारी दे दी गई है, उनके नाम और रोल नंबर। अब पुलिस ने जो है PEB को नोटिस भेजा है 8 अगस्त को। आज कितनी अगस्त है, तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि व्यापम को किसकी चिंता ज़्यादा है, छात्रों के भविष्य की या फिर आरोपियों की चिंता ज़्यादा है जो अब तक जानकारी नहीं भेजी गई। ये सबसे बड़ा सवाल है और IAS मलय श्रीवास्तव को बाकायदा इसकी जानकारी देनी चाहिए कि अब तक क्यों आरोपियों के पते पुलिस को प्रोवाइड नहीं करवाए गए हैं। किस बात की चिंता है? क्या हर घर तिरंगा में व्यस्त थे, रक्षाबंधन में व्यस्त थे, त्यौहार मनाने में व्यस्त थे? अगर व्यस्त थे तो बताएं कि भैया हम जो है जानकारी नहीं भेज पाए हैं, अब कुछ दिन में भेज देंगे। भास्कर ने इस खबर को प्रमुखता से छापा है। बहरहाल दोस्तों, आप क्या सोचते हैं इस पूरे मामले पर जो प्राथमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा वर्ग तीन है, क्या इसमें आरोपियों को बचाने की कोशिश की जा रही है? केवल ऊपरी रूप से दिखाया जा रहा है कि हम कितने चिंतित हैं, आरोपियों को जो है सलाखों के पीछे तक भिजवाने के लिए जिन्होंने भी गलत काम किया है या फिर ऊपरी तौर पर कार्रवाई दिखाई जा रही है, बल्कि आरोपियों को बचाने की कोशिश हो रही है। और IAS मलय श्रीवास्तव कितने चिंतित हैं इस मामले पर, वो भी आप बताइए। आपको क्या लगता है कितने चिंतित हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। साथ ही साथ इस वीडियो को हर जगह शेयर कीजिए, जिससे मध्य प्रदेश के हर जिले के नागरिक को पता चले कि मध्य प्रदेश में जो संस्था है व्यापम और उसमें बैठे अधिकारी किस किस तरीके के अजब और गजब काम करते हैं। दोस्तों, saral talk की आवाज़ को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को हर जगह शेयर कीजिए। साथ ही साथ saral talk के Facebook, Twitter, Telegram, Instagram page को भी आप लोग फॉलो कीजिए। अगली वीडियो में आपसे फिर होगी मुलाकात, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।